Hello friends, welcome back in Poonam Singh recipes. तो आज मैं बना रही हूँ idli का रायता और soya rice. तो देखिएगा पूरी वीडियो। तो सबसे पहले हम कुकर को गर्म करके उसमें हम डाल लिए हैं रिफाइंड ऑयल। आप बटर, घी, सरसों तेल किसी भी चीज़ का यहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी में डालेंगे हम जीरा और तीन लाल मिर्च डाल देंगे। हरी मिर्च भी डाल सकते हैं आप और दो तेज़पत्ता। यहाँ कटी हुई सब्जियों में गाजर, प्याज और शिमला मिर्च हम ले लिए हैं थोड़ा थोड़ा, और थोड़ा सा हम डाल देंगे करी पत्ता। सबको हम हल्का सा ही सौटे करेंगे, ज़्यादा हमें गोल्डन ब्राउन नहीं करना है। दो तीन बार चलाकर तब हम इसमें क्या करेंगे, डालेंगे सोयाबीन। सोयाबीन को पहले हम पानी में उबाल लिए थे अच्छी तरह से और उसको क्लीन कर लिए हैं रनिंग वाटर के पास रखकर, और सारा पानी निचोड़ लिए थे इसका। इससे कि यह बहुत ही स्वादिष्ट बनता है फ्रेंड्स। तो देखिए यहाँ सोयाबीन भी हम फ्राई कर लिए हैं। अब डालेंगे चावल। चावल हम ले लिए हैं ढाई सौ ग्राम और उसी में डाल दिया नमक, दो चम्मच घी। और चावल आप बिरयानी राइस हो तो अति उत्तम, नहीं तो कोई भी चावल यहाँ खाने वाला आप यूज कर सकते हैं। सबको भी हम एक से डेढ़ मिनट तक इसको फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने से है कि बिल्कुल ड्राई बनता है। यहाँ तीन लाल मिर्च हरी वाली ही पक गई है और एक टमाटर भी हम काट कर डाल दिए हैं। आप चाहें तो गरम मसाला भी डाल सकते हैं, हम गरम मसाला भी नहीं बना रहे हैं। यहाँ वन फोर्थ चम्मच हल्दी और आठ दस हम डाल दिए हैं काली मिर्च। हमें ज़्यादा पीला नहीं बनाना था, इसलिए थोड़ा सा लाइट येलो के लिए ही हल्का हल्दी का यूज किए हैं। और इसको रुक रुक कर हम चलाएंगे थोड़ी थोड़ी देर पर। अच्छी तरह से फ्राई हो जाने से चिपचिपा नहीं बनता है soya rice. फ्रेंड्स, कोई भी आप बिरयानी राइस बनाइए, अच्छी तरह से चावल को फ्राई कीजिए तो वो चिपचिपा नहीं होता है। अब यहाँ हम ले लेंगे एक गिलास चावल है तो दो गिलास हम पानी ले लेंगे। आप पानी गर्म भी यूज कर सकते हैं। और इसको हम अब क्या करेंगे कि दो व्हिसिल लगने तक इसे प्रेस कर देंगे और उसी में थोड़ा सा हम डाल देंगे अदरक। अदरक जिनको पसंद है वही डालें, मुझे अच्छा लगता है तो मैं डाली हूँ यहाँ पर। अब इसको हम बंद कर देंगे। अब तैयारी करेंगे हम रायता का। तो फ्रेंड्स देखिए दो व्हिसिल लग चुका है यहाँ पर। और अब हम ले लिए हैं दही। दही को भी हम विस्कर की सहायता से फेंट लेंगे। उसी में काला नमक, भुना हुआ जीरा पाउडर, सादा नमक डालकर इसे फेंट लेंगे अच्छी तरह से। फेंटने से क्या होता है कि दही का जो गुठली गुठली है वो पता नहीं चलता है, स्मूथ रायता तैयार होता है। अब यहाँ हम ले लिए हैं एक छोटा सा प्याज, एक इंच टुकड़ा गाजर का, इसको हम ग्रेट कर लिए हैं।
और हम बनाए थे आज ब्रेकफास्ट में सूजी का idli तो वो idli दो हमारी बच चुकी थी तो इसको हम दही में कट करके डाल दिए फ्रेंड्स। बहुत ही स्वादिष्ट इसका रायता लगता है, आप लोग ज़रूर ट्राई ट्राई करेंगे। अगर आपके पास idli बचा हुआ रहे तो आप ऐसे भी फ्राई करके खा सकते हैं, लेकिन दही में भी ट्राई करके देखिए, बहुत ही टेस्टी लगता है। सबको बारीक टुकड़ा हम काट लिए हैं, बहुत ही फ्लफी idli ये हमारा सूजी का तैयार हुआ था। तो इसको भी हम दही में रायता में मिला देंगे। मिलाकर इसे पाँच से सात मिनट तक हम छोड़ देंगे ताकि जितना भी दही का पानी हो वो idli ऑब्जर्व कर ले फ्रेंड्स। अब हम ऊपर से डालेंगे भुना हुआ जीरा और लाल मिर्च का पाउडर हम स्प्रिंकल कर देंगे। आप चाहें तो चीनी भी डाल सकते हैं, चीनी भी डालकर स्वादिष्ट लगता है, खट्टा नहीं लगता है। और यहाँ टमाटर का स्लाइस हम डाल दिए हैं, सलाद के रूप में भी यूज कर सकते हैं, आप बारीक भी काट कर डाल सकते हैं। तो तैयार है हमारा idli का रायता। अब हम क्या करेंगे, प्लेटिंग करेंगे आप सबके लिए। तो हम ले लिए हैं एक प्लेट और देखिए हम खोल कर देख रहे हैं कुकर कितना अच्छा एकदम ड्राई तैयार हुआ है, बिल्कुल फ्रेश। यह हमारा soya rice तैयार हुआ है। आप चाहें तो टमाटर को मिक्सी में दरदरा पीस कर भी डाल सकते हैं, अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं, लेकिन हम जल्दीबाजी में बनाए थे, फटाफट भूख लग गई थी बच्चों को तो खाने के लिए। तो देखिए फ्रेश soya rice तैयार है एकदम। अब हम सर्व करेंगे आपको idli का रायता, idli और मिक्स वेज का रायता से। और उसके बाद हम ले लेंगे चटनी नारियल और बादाम की। नारियल और बादाम की चटनी हम idli के साथ नाश्ता में ही बनाए थे ब्रेकफास्ट में फ्रेंड्स। तो देखिए अब यहाँ हम लाल मिर्च एक बार फिर स्प्रिंकल कर दे रहे हैं। और अब ले लेंगे ये रहा हमारा चटनी। चटनी बहुत ही स्वादिष्ट बना था। बादाम और लाल मिर्च लहसुन को हम तवा पे फ्राई करके तब बनाए थे। यहाँ ले लिए हैं परवल फ्राई। तो रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट तो बनता है फ्रेंड्स। Thanks for watching. फिर मिलेंगे, बाय बाय।